Good morning friends, jobs and career में फिर से एक बार आपको स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं फिर से एक नया JOB लेके आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। तो आज का जो JOB है वो RICO से आया है। तो RICO क्या है उसके बारे में एक बार जान लीजिए। एक्चुअली RICO एक ऑटो इंडस्ट्रीज लिमिटेड है और इसमें आपको अप्रेंटिस का ऑफर मिल रहा है। टोटली प्राइवेट सेक्टर में आपको ऑफर मिल रहा है और 90 अप्रेंटिसशिप का पोस्ट है। और इसके बारे में मैं पूरा डिटेल से आप आपको जानकारी देने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा देखिए और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल भी कर दीजिए, क्योंकि आपको डेली बेसिस JOB की इन्फॉर्मेशन चाहिए। तो, तो चलो देखते हैं आज के JOB के बारे में। यहाँ पे देखिए RICO auto industries limited से जो RECRUITMENT है वो एक्चुअली गुड़गांव में आपको JOB मिलेगा। तो यहाँ पे टोटल डिटेल्स दिया गया है और यहाँ पे आपको यहाँ पे देखिए हरियाणा गुड़गांव में JOB मिलेगा और 90 वैकेंसीज दिया गया है। इसमें अप्रेंटिस का टोटल पोस्ट है, जिसमें बीटेक के 20, डिप्लोमा के 25, मतलब आप बीटेक कंप्लीट कर चुके हैं तो आपको 20 वैकेंसीज मिलेगा और डिप्लोमा के लिए 25। यहाँ पे इलेक्ट्रिक इंजीनियरिंग के लिए यहाँ पे बीटेक और डिप्लोमा है, मतलब कैटरिंग सॉरी कैटेगरी है। और आपको अलग पोस्ट में आप नहीं अप्लाई कर सकते, मतलब अलग अलग स्ट्रीम से आप क्वालिफाइड हो तो नहीं अप्लाई कर सकते। यहाँ पे अप्रेंटिस का पोस्ट है और प्राइवेट सेक्टर में होगा। माफ़ी चाहता हूँ, यहाँ पे गवर्नमेंट लिखा गया है तो मैं चेंज कर दूंगा। यहाँ पे देखिए एज लिमिट जो है वो zero one zero four two thousand nineteen के बाद आपको पास आउट होना है, तभी अप्लाई कर पाएंगे। सिलेक्शन जो प्रोसीड्योर रहेगा वो टोटली इंटरव्यू के माध्यम से होगा और आपका इंटरव्यू के होने के बाद आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। Face to face online interview होगा, उसके बाद आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा, देन आपको रिटन टेस्ट देना पड़ेगा और रिटन टेस्ट के बाद आपको फिर से इंटरव्यू देना पड़ेगा और ईमेल आईडी और एसएमएस के माध्यम से आपको आ, कौन सा डेट में इंटरव्यू होगा वो डिटेल्स आपको जानकारी मिल जाएगा। और यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन का प्रोसीड्योर कोई भी चार्जेस नहीं है, सैलरी भी अभी डिस्कस किया गया नहीं है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में बात करूँ तो आपको बीए बीटेक और डिप्लोमा पास आउट होना है, आ, वो भी इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट में। और आपको कोई भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी पास आउट हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं। ए आई सी सी टी ई और यू जी सी से आप पास आउट हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और वो भी आपको पास आउट होना है फर्स्ट अप्रैल 2019 के बाद, ठीक है, आफ्टर बताया गया है, मतलब उसके बाद आपको पास आउट हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं, उससे पहले आप पास आउट हो तो नहीं अप्लाई कर सकते।
और यहाँ पे इसका लास्ट डेट रहेगा थर्टी सितंबर, उससे पहले आपको अप्लाई करना होगा। और एप्लीकेशन का प्रोसीड्योर फर्स्ट सितंबर से शुरू हो चुका है। तो एप्लीकेशन का प्रोसीड्योर दिखाने से पहले यही कहूँगा, अभी तक मेरे टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन नहीं हो तो जरूर ज्वाइन हो जाइए। यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ देखने को मिलेगा और एडमिट सिलेबस अदर्स डिटेल्स भी मिलता रहेंगे। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, पहले नोटिफिकेशन में क्लिक करना है। तो नोटिफिकेशन में जब क्लिक करेंगे तो इस पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको देखिए मैकेनिकल इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में टोटल कितने वैकेंसीज है वो यहाँ पे आपको दिया गया है। तो डिप्लोमा और बीटेक मिलाकर कुल मिलाकर 90 वैकेंसीज दिया गया है। फर्स्ट सितंबर से थर्टी सितंबर तक इस एप्लीकेशन चलेगा और इसका पूरा डिटेल्स यहाँ पे दिया गया है और कैसे अप्लाई करेंगे उसका स्टेप भी यहाँ पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हाउ टू अप्लाई, आप स्टेप देखकर भी अप्लाई कर सकते हैं। फिर भी मैं आपको दिखा रहा हूँ कहाँ से आप अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे देखिए अप्लाई ऑनलाइन में क्लिक करना तो इस पेज ओपन हो जाएगा। इस पेज जब लोडिंग होगा थोड़ा सा टाइम लेंगे, तो लोडिंग होने के बाद इस पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको क्या करना है, पहले न्यू रजिस्ट्रेशन में क्लिक करना है। देखिए इस साइड में आपको नेशनल अप्रेंटिस ट्रेनिंग स्कीम, इस साइड में पहले से रजिस्ट्रेशन करके रखे हैं तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन आपको दोबारा नहीं करना पड़ेगा, आप लॉगिन करके अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे फर्स्ट टाइम आया है तो आपको पहले रजिस्टर हेयर में क्लिक करना होगा। तो जब रजिस्टर हेयर में क्लिक करेंगे तो आपके सामने फिर से एक पेज, नया पेज ओपन हो जाएगा। उस पेज में जाकर आपको पूरा डिटेल्स भर देना होगा, ठीक है। तो इस डिटेल्स को आपको भरने के बाद आप बाकी रजिस्टर फिर से आप लॉगिन पेज में जाइए और लॉगिन करिए, ठीक है। तो इसी मतलब डिटेल्स को आपको फिलअप करना होगा। यहाँ पे देखिए एलिजिबिलिटी चेक और यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्वेश्चन मार्क और यहाँ पे गाइडलाइंस भी आपको चेक करना होगा। एनरोलमेंट फॉर्म भी भरना होगा एंड प्रीव्यू एंड कन्फर्म भी करना होगा। तो ये पूरा डिटेल्स था, इस डिटेल्स को आपको फिलअप करना होगा। तो आशा करता हूँ पूरा डिटेल्स आपको जानकारी मिल चुका होगा। तो जल्द से जल्द इस JOB के लिए अप्लाई कर दीजिए, आप अप्लाई करना चाहते हैं तो। और आशा करता हूँ मेरे वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ एक लाइक करिए, मुझे भी समझ में आ जाएगा आपको इस वीडियो अच्छा लगता है। और कुछ कमियां हैं तो वो भी रिप्लाई करना, मैं उसको फुलफिल करूँगा। और आपको डेली बेसिस जी के जी आई का नॉलेज चाहिए तो इस चैनल में जाकर जरूर ज्वाइन हो जाइए। यहाँ पे आपको बहुत सारे चीज़ और सीखने को मिलेगा और देखने को भी मिलेगा। तो मिलते हैं अगले JOB लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।